नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब channel New Update में। दोस्तों, आज फिर आपके समक्ष एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। आपको बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा एक अक्टूबर यानी कि आज से कुछ नियमों में बदलाव होने जा रहा है, जो कि पूरे देश में लागू किया जाएगा। आपको बता दें कि इन नियमों का सीधा असर आपकी जेब पर भी पड़ सकता है। दोस्तों, किन किन चीज़ों में क्या क्या नियम बदलने जा रहे हैं, उसकी तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के द्वारा देंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखें दोस्तों, ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ सके और आप इनके बारे में जान सके। दोस्तों, आपको बता दें कि जैसे कि रसोई गैस, health insurance, licence, registration documents, fitness certificate इत्यादि में नियम बदलने जा रहे हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आपको ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती रहे। दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। नियम नंबर एक, गाड़ी चलाते समय साथ में आरसी और ड्राइविंग लाइसेंस जैसे डॉक्यूमेंट्स की हार्ड कॉपी रखने की टेंशन अब खत्म होने वाली है। अब आप व्हीकल से जुड़े इन डॉक्यूमेंट्स की सिर्फ वैलिड सॉफ्ट कॉपी लेकर गाड़ी चला सकते हैं। जांच के दौरान ये पूरी तरह मान्य होंगे। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने मोटर वाहन नियम उन्नीस सौ नवासी में किए गए ऐसे विभिन्न संशोधनों की अधिसूचनी सूचना जारी कर दी है, जो एक अक्टूबर से यानी कि आज से लागू हो जाएगी। सरकार ने कहा है कि एक अक्टूबर 2020 से ड्राइविंग लाइसेंस और ई चालान सहित वाहन से जुड़े तमाम दस्तावेजों का रखरखाव एक आईटी पोर्टल के माध्यम से किया जाएगा। दोस्तों, नियम नंबर दो, ड्राइविंग के दौरान कर सकेंगे मोबाइल का इस्तेमाल। जी हाँ दोस्तों, ड्राइविंग के दौरान रूट देखने के लिए अब आप मोबाइल का भी इस्तेमाल कर सकेंगे। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने मोटर वाहन नियम उन्नीस सौ नवासी में किए गए संशोधनों के अनुसार ड्राइविंग के दौरान रूट देखने के लिए अब आप मोबाइल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस दौरान अगर आप मोबाइल से बात करते पाए गए तो आपके ऊपर एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना किया जा सकता है। दोस्तों, अगर आप गाड़ी चलाते समय मोबाइल पर बात करते पकड़े पकड़े जाते हैं तो आपको एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना भरना पड़ सकता है। दोस्तों, नियम नंबर तीन, अब नहीं मिलेंगे एलपीजी कनेक्शन फ्री। दोस्तों, आपको बता दें कि सरकार की लोकप्रिय योजना प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त गैस सिलेंडर की अवधि तीस सितंबर 2020 को खत्म हो गई है। सरकार इस योजना के तहत गरीबों को मुफ्त एलपीजी कनेक्शन देती है। कोरोना के चलते इस योजना के तहत मुफ्त सिलेंडर भी दिया है। इसकी तारीख को अप्रैल से सितंबर तक बढ़ा दिया गया था। वहीं एक अक्टूबर को गैर सब्सिडी वाले एलपीजी सिलेंडर और कमर्शियल गैस के रेट भी रिवाइज हो सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो, सॉरी नेक्स्ट नियम, विदेश पैसा भेजने पर पाँच फीसदी चार्ज लगेगा। दोस्तों, अगर आप एक अक्टूबर से विदेश पैसा भेजना चाहते हैं, एक अक्टूबर के बाद आप पैसा भेजना चाहते हैं तो आपको टैक्स भरना होगा। एक अक्टूबर 2020 से विदेश पैसा भेजने पर आपको पाँच फीसदी टी सी एस यानी कि टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स का अतिरिक्त भुगतान करना होगा। सरकार ने सात लाख से अधिक की रकम पर यह चार्ज वसूलने का फैसला किया है। फाइनेंस एक्ट 2020 के मुताबिक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई की लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के तहत विदेश पैसा भेजने वाले व्यक्ति को टीसीएस देना होगा। दोस्तों, अगर आप विदेश पैसा भेजना चाहते हैं तो आपको पाँच फीसदी टैक्स देना होगा। दोस्तों, नियम नंबर पाँच, हेल्थ insurance से जुड़े नियम, यानी कि हेल्थ insurance में भी कुछ नियम बदलने जा रहे हैं। एक अक्टूबर से आपको आपकी हेल्थ insurance पॉलिसी से जुड़े नियमों में बदलाव आने जा रहा है। Insurance regulatory and development authority द्वारा जारी गाइडलाइंस के मुताबिक ये बदलाव आएंगे। इससे बीमा धारकों को कई फायदे होंगे। अब बीमा धारक किस्तों में प्रीमियम का भुगतान कर सकेंगे। इसके साथ अब सत्रह स्थायी बीमारियां पॉलिसी में कवर होगी। तो दोस्तों, नेक्स्ट नियम, नियम नंबर छः, पुरानी मिठाई नहीं बेच सकेंगे दुकानदार। जी हाँ दोस्तों, पुरानी मिठाई अब दुकानदार नहीं बेच सकेंगे। एक अक्टूबर से खाद्य नियामक एफ एस एस ए आई यानी कि food safety and standards authority of India ने बाजार में मिलने वाली मिठाइयों को लेकर नियम बदला गया है। एक अक्टूबर से बाजार में बिकने वाली मिठाइयों के इस्तेमाल की समय सीमा अब कारोबारियों को बतानी होगी कि कितने समय तक उसका इस्तेमाल ठीक रहेगा। उसकी समय सीमा की जानकारी उपभोक्ताओं को देनी होगी। एफ एस एस ए आई ने खुली मिठाइयों को लेकर सख्ती दिखाई है। दोस्तों, अगर दुकानदार खुली मिठाइयाँ बेचता है तो उसे उसकी सीमा बतानी होगी कि कब मिठाई बनी थी और कब तक यह चल सकती है। नेक्स्ट नियम दोस्तों, नियम नंबर सात, महंगा होगा टीवी खरीदना। जी हाँ दोस्तों, एक अक्टूबर से टीवी खरीदना भी महंगा हो जाएगा। सरकार ने टीवी के विनिर्माण में उपयोग होने वाले ओपन सेल के आयात पर पाँच फीसदी सीमा शुल्क बहाल करने का फैसला किया है। इसके लिए सरकार ने एक साल की छूट दी थी, जो कि तीस सितंबर को ख़त्म हो गई है। आपको बता दें कि इससे बत्तीस इंच टीवी का दाम छः सौ रुपये और बयालीस इंची का दाम बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये तक बढ़ा, बढ़ जाएगा। दोस्तों, अगर आप टीवी खरीदना चाहते हैं, अगर आप बत्तीस इंची टीवी खरीदना चाहते हैं तो आपको छः सौ रुपये ज़्यादा देने होंगे। अगर आपको बयालीस इंची टीवी खरीदना है तो उसका दाम आपको बारह रुपये से लेकर बारह सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये तक चुकाना होगा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आपके लिए एक महत्वपूर्ण अपडेट। दोस्तों, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती रहे। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो जय हिंद, जय भारत।